हेलो गाइस आग सभी का स्वागत है हमारी नए चैनल इस्टेड़ी विट इसमाइल पर यह वीडियो हमारी चैनल दोरा अपलोड किया गया पहला वीडियो है आज हम सभी इस वीडियो में जौनपुर की हिस्ट्री के बारे में डिसकस करेंगे जौनपुर की इतिहास के बारे में डिसकस करेंगे आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगा और आप हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं बूलेंगे अगर आपको यह वीडियो अच So, first of all, हम जिस प्लेस के बारे में डिसकस कर रही हैं, हमें उसका लोकेशन पता होना चाहिए तो चलिए जॉनपूर की लोकेशन समझ लीती हैं, कि जॉनपूर की लोकेशन आखिर कार कहा है तो जॉनपूर एक छोटा सा जिला है, यूपी में, और यह बॉर्डर टेश्ट करता है, आगे मैं आपको मैप की माध्यम से दिखाऊंगा, कि जॉनपूर की असली लोकेशन कहा है चलिए मैप को देखते हैं, तो आप देख रहे होंगी, कि जॉनपूर बॉर्डर टेश्ट करता है, आजमगर, शुल्तानपूर, प्रियागराज, जो पहले अलहाबाद की नाम से जाना जाता था, संत रवीदासनगर, जिसे बदूई का जाता है, वरांसी और गाजीपूर इस मैप में आपको क्लियर दिख रहा होगा, जॉनपूर इन सभी सहरों से बॉर्डर टच करता है, शुल्तानपूर, तताबगर, प्रियागराज, संत रवीदासनगर, वरांसी, गाजीपूर, आजमगर, तो यह जॉनपूर की लोकेशन है, उत्तर प्रदेश में, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं असा करता हूँ, आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा होगा, तो क्रिप्या, लाइक करना और कमेंट करना ना भूलें, अपने ठॉट को कमेंट करें, आप क्या सोचते हैं, और क्या नई चीज़े मेरे द्वारा और एट की जानी चाहिए यह भी आप क्रिप्या मुझे कमेंट करके बताएं, चलिए आगे बढ़ते हैं, तो चलिए थोड़ी सी जानपुर के हिस्ट्री पे नजर डाल लेते हैं, तो 11th century में घरवार, राजपूत, कन्नौश के, उन्होंने जफराबाद और यमुनापुर, जिसे जानपुर के नाम से अब जाना जाता है, उसे रिच और पाउरफुल बनानी की कोशिस की, तो जानपुर का एक्जिस्टेंस बहुत पुडाना, करीब 11th century से हैं, लेकिन असले कहानी सुरू होती है, 1194 AD में, जब कुतुब दीन एबेक, मान देव, या जिसे जफराबाद कहा जाता है इस समय म उस पर अटेक करता है और वहां राजि करता है, तो यहां से डेली सल्टनेट की सुरुआत जानपुर में होती है, आगे बढ़ते हैं, जानपुर का पुराना नाम सीराजे हिंद था, जो कि फिरोसा तुगलक की कारेकाल से पहले जानपुर का नाम सीराजे हिंद था, जाना जाता था 1359 तक, फिरोसा तुगलक ने जानपुर की स्थापना की, अपने चचेरे भाई की याद में, जिनका नाम था मोहमद बीन तुगलक, और उनका निकनेम जूना खान था, तो जूना खान की याद में, फिरोसा तुगलक ने, जानपुर की स्थापना की 1359 में, और ये जूना खान कौन था, जूना खान था मोहमद बीन तुगलक, ठेक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, 1388 में, फिरोस साथ तुगलक ने, मलिक सरवार को, एज़ गवर्नर अपॉइंट की है, इस रीजन का, 1389 में, महमद महमूद सा, जो फिरोस सा का बेटा था, उसने गद्धी हासिल की, उसने सरवर ख्वाजा, जो कि उस समय उनके, सामराज में, एक मंत्री की पोश्ट पर था, 1393 में, उसे, मलिक अलसराग का टाइटल देते हुए, जोनपुर का गवर्नर बनाते हैं, और रूलर बनाते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, और आगे, यही, सरवर ख्वाजा, सरकी डानेश्टी का फाउंडर बनेगा, चलिए सरवर ख्वाजा या मलिक अलसराग ने जोनपुर को अपनी कैप्टल बनाया, और यहां से राज करना सुरू किया, उसका रीजन इटावा, बंगाल तक, इटावा से बंगाल तक और विंध्याचल से निपाल तक था, मलिक अलसराग जो सरकी डानिस्टी का फाउंडर था, उसकी देथ हो जाती 1398 में, इब्राहिम सा को उसकी देथ के बाद गदी मिलती है, और यही इब्राहिम सा है, जिसने अटाला मस्जित की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट किया 1408 AD में, अटाला मस्जित की फाउंडेशन, जौनपुर में फिरोसा तुगलक दौरा रखी गई थी 1393 में, बट कंप्लीट की गई 1408 में, इब्राहिम सा की दौरा, उसके बाद लोधी डैंश्टी पावर में आती है, लोधी किंग्डम का पावर चलता है, फ्रॉम 1484 AD से 1525 AD ड़क, 1556 में बाबर अटेक करता है, डेली पर और इब्राहिम लोधी की हत्या कर दिता है, मार डालता है उन्हें, बैटल ओप पानी पत्ने, 1526 में बाबर डेली पर अटेक करता है, और इब्राहिम लोधी को किल कर बैटल ओप पानी पर जीच जाता है, जिससे लोधी डैंश्टी की किंग्डम पावर खतम हो जाती है, और मुगल डैंश्टी का समय आ जाता है, मुगल डैंश्टी के समय एक महान समराट अकबर मात्र 18 साल की उन्मे में 1556 में गद्धी पिराज करता है, क्योंकि उनके पिता हुमायों की लाइब्रेरी के इस्टियर से गिर कर देथ हो जाती है, तो जलाल الدिन अकबर जानपुर में आता है और सरदार मुनीम खान को एज़ा रूलर एपॉइंट करता है, और यही समय था जब जानपुर में साहिपुल का निर्मार हुआ, तो जानपुर में साहिपुल का निर्मार किस के समय हुआ, अगर ये कोश्चन आता है, तो जौनपुर में साहिपुल का निर्माड अक्बर के समय हुआ ठीक है चलिए आगे बढ़ते लंबे समय तक मुगल सल्टनेट का पार्ट रहने के बाद 1722 में जौनपुर नबाब अवद को दे दिया गया और फ्रॉम 1775 सि 1778 टक जौनपुर बनारस के किंक अंडर रहा और पहली बार 1880 में एक डिप्टी कलेक्टर सिप इस्टेबलाइज की गई और जौनपुर को एक सिप्रिट डिस्टिक्ट बनाया गया एक अलग घिला बनाया गया तो यह यह ओवर ओल जौनपुर की कहानी थी आसा करता हूँ आपको यह वैला वीडियो हमारा पसंद आया होगा आप अपनी व्यू और ठाट जरूर सेयर करें और हमारी चैनल को लाइक और सेस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद